Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाने वाले हैं COCONUT COOKIES, बहुत ही आसान तरीके से। तो आइए देखते हैं ये कैसा बनता है। ये बहुत ही अच्छा बने थे, बहुत ही क्रिस्पी थे, एकदम बाहर जैसे। तो मैं आज आपको बहुत सिंपल तरीके से इसे बनाने बताने वाली हूँ, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो COCONUT COOKIES बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में, ये टेबल स्पून है तो हम आठ टेबल स्पून मैदे, मैदा लेंगे। ये मैंने आठ टेबल स्पून पहले से ही निकाल के रखी थी। जो हमारे मेजरमेंट वाले स्पून आते हैं उस पर लिखा हुआ होता है। और उसी स्पून से हम यहाँ पर चार टेबल स्पून शुगर लेंगे। ये पाउडर शुगर है, हमारी जो घर की नॉर्मल शक्कर होती है उसे हम पीस कर पाउडर कर लेंगे। तो ये भी हम चार चम्मच लेंगे। इसके बाद हम इसमें तीन बड़े चम्मच वही टेबल स्पून डेसिकेटेड कोकोनट लेंगे और हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर। उसी चम्मच से चार से पाँच टेबल स्पून हम घी लेंगे। आप चाहो तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पर। बस अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर एक डो बना लेंगे। अगर आपका डो नहीं बन रहा है अच्छे से तो इसमें आप एक से डेढ़ चम्मच दूध ऐड कर सकते हो, बट मेरा तो बन गया था तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को भी। तो इस तरह का हमें एक डो बना लेना है, अच्छा, अच्छा सॉफ्ट सा। तो हम जी, हमें जो साइज़ की cookies चाहिए हम उस उतनी साइज़ के पेड़े निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर बहुत बड़े भी नहीं बनाई थी और छोटे भी नहीं, मीडियम साइज़ के बनाई थी। तो मैंने इस तरह पहले सारे बॉल्स बना ली ताकि एक साइज़ की कुकी बने हमारी। उसके बाद हम इसे हाथ से हल्का सा फ्लैट करेंगे और वापस से, अ, कोकोनट पाउडर के अंदर हम इसे कोट कर लेंगे और एक फोक की मदद से हम उस पर डिज़ाइन बना देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप ऐसे ही इसे बेक कर सकते हो। यहाँ पर मैंने पहले से ही एक बर्तन में, अ, गर्म होने के लिए रख दी थी जिसमें हम हमारी cookies को बेक करेंगे। तो यहाँ पर हमें इस तरह से थोड़े थोड़े गैप पर हमारे आटे के उसको रखना है, पेड़े को बेक होने के लिए। बीस मिनट के बाद मैंने एक बार खोलकर चेक करी थी तो एक तरफ से हो गई थी। फिर मैंने उसे वापस पलट के बीस मिनट तक पकाया। हमें ध्यान रखना है ये बहुत जल्दी नीचे से लाल हो जाती है।
तो इस तरह तकरीबन थर्टी फाइव से फोर्टी मिनट्स में हमारी cookies रेडी हो चुकी थी। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और ठंडे होने के बाद हम इसे खाएंगे। तो मैं यहाँ पर आपको एक तोड़ कर दिखाऊंगी कि हमारी कितनी क्रिस्पी बनी थी और कितनी अच्छी बनी थी। तो बिल्कुल बाहर जैसी बनी थी, खाने में एकदम मुंह में घुल जाती है। बहुत टेस्टी बनी थी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत सिंपल और आसान तरीके से मैंने आप लोगों को बताई हूँ। Thank you.